असलाम लेकों वीवर्स विल्कम बेक टो मैं चैनल तो वीवर्स आज हम बना रहे हैं घर पर बहुत आसान तरीके से बहुत टेस्टी और मज़ेदार पैंगो फुरूटी तो मैंगो फुरूटी हम घर पर भी बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं और बहुत अच्छी और हमें तीनो किल आम हीज करना दो चाहिए जो प्रजाएं दो तो तो आधा यूज करना एक तो आदा कीलो आम उ गए हैं तो हम चील लेंगे हम आम तीनों चीहीन छ breast में कट कर लेंगे कुणकि हम कट उनकीशा Will always tries to step her मृखई से उनकी णाई चाड़ी मृखवा रिआई है या कोई चाड़ी मृखवा से सनकीशाइए उसमें हम डाल देंगे पकेँए आम की प्यूरी जो एक डाल की एक पेस्ट पना लेंगे मिक्सर में डालके और उसके बाद हम डालेंगे कच्छे आम की प्यूरी यह दोनों हमें eik में मिक्स करना है लेकिन पान अलग-अलग क्योंकि कच्छे आम की प्यूरी खटी रहती हैं यूमारे मेंगो फ्रोती बहुत ज़्यादा ध्ik मैंगो फ्रोटी को हमें पकाना है क्योंकि मेंगो फ्रोटी को हमें पकाना है और इसे चलाते हुए अच्छे से मिला दें क्योंकि कच्छे पके अलग लग रहेगी ना तो अच्छे फ्लेवर नहीं आएंगे यहां देके एक मेट हो गहे और हलकी हलकी हमारे मेंको फ्रूडी पक रही है अब行了 जाग एक है यानी बहुत ज़्साधा गारी है पॉध हम इसनी मिलाएंगे फ़िर भाद में इसके थीकरह देखके हम उसके और पानी मिलाएंगे तो अबश्यक्छे माई जिण करते है अब इस मैंगो फ्रूटी मीठी जादा अच्छी लगती है तो हम अभी आधा कप यूज़ कर रहे हैं उसके बाद फिर आधा कप और यूज़ करेंगे क्योंकि हम आधे कीलो आम में देड़ कीलो मैंगो फ्रूटी बनाकर रिडी कर देंगे इंशाला यह बहुत जादा अच्छी अब इसमें हम डाल देंगे आधा चमच वेनिगर यानि सफेज सीर का तो सफेज सीर का डालने से क्या होगा हमारी मैंगो फ्रूटी अगर हम एक से दिल महिनी तक भी रफिरीज मे रखके पिएंगे न तो यह खराब नहीं होगी और अगर वेनिगर नहीं डालेंगे तो यह तो इसे हम लगातार गयसे फ्लेम को हाई करके इसे लगातार हम चला चला कर पकाएंगे तो देखने इसका कलर चेंज में हो रहा है लेकिन बाद में बहुत अच्छे कलर हो जाएंगे तो यह देखे भी वार्स पकते हुई है हमारी 5-6 मिनट हो गए है लेकिन अभी भी अभी अच्छे से पकी नहीं है क्योंकि जब पक जाएगी न अच्छे से आपको खुद पता चल जाएगा क्योंकि यह आजू बाजू बहुत सारे जाग रहते हैं यह कम हो जाते हैं तो यह समझ जाएए कि आपकी मैंगो फ्रूटी डेडी हो जाएगी अभी इसे हम 2-3 मिट तक और पकाएंगे यह तकरीबन बनने में हमको 10-15 मिट लगेंगे तो यहाँ देखें मैंगो फ्रूटी हमारी पर्फिक्ट रेडी हो गई है अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे चान लेंगे क्युक्कि आम के प्यूरी में ना कहीं के इटलिया थी यानि कहीं के बड़े बड़े आम रहे गए थे तो हम चान लेंगे तो ज्यादा पर्फिक्ट अग्दम पर्फिक्ट हमारी मैंगो फ्रूटी बन कर इड़ी हो जाएगी तो इसे हम चान लेंगे थंडा करके हलक- यहां देख सकते हैं वीवर्स यह कितने सारे इसमें देखें कितने आम पिर भी से हम चम्मत से दबा दबा के सारी प्यूरी को निकाल लेंगे अब इसको हम निकाल देंगे साइड में और फिर बाकी बचे हुए जो प्यूरी है ना मैंगो फुरूटी उसको भी छाल लेंगे क्योंकि यह सब गाड़ी चीज होती है तो जहनी में पीछे से बहुत जादा लगी रह जाती है तो हमें चम्मत की मदद से पीछे वाला हिस पीछे भी ती निकाल लेना चाहिए जो फिर उटी हम फसी रहती है तो यह आप ठीकने देखते हैं दिखने में माशाला बहुत जा अच्छा है तो अभी भी बहुत जादा गाड़ी है अब इसको हम कर देंगे थोड़ा सा थंड़ा जिब एक दम थंडी हो जाएगी उसके बाद फिर हम इसमें और पानी डालेंगे तो एक गिलाज भर कम इसमें कर रहा है पानी पानी याट करेंगे क्योंकि मैंगो फुरूटी जादा गाड़ी नहीं होती आप बाजार से मैंगो फुरूटी अब लेके आते होंगे तो उसमें ठीक देख सकते हैं यह देखें यह हमारी बहुत मैंगो फुरूटी बन गई है अब इसको हम रख देंगे फिरीज में ताकि हमारी मैंगो फुरूटी एकदम परफिक्ट अच्छी सी थंडी हो जाए ताकि हम पीए तो और एकदम अच्छी लगे फिरीज में हम आदे से एक घंटे के लिए रख देंगे उसके माद फिर आपको लिखाएंगे तिहां देखेंगे वास मैंगो फुरूटी हमारी एकदम परफिक्ट थंडी हो गई है इसको सर्फ कर रहे हैं गिलास में आप देख सकते हैं इसकी कितनी परफिक्ट हमारी मैंगो फुरूटी को कप गिलास में निकाल लेंगे तो यह देखेंगे विवर्स कितनी परफिक्ट हमारी मैंगो फुरूटी रेडी हो गई है रमजान नस्दीक आ रहे अभी से आप बना लेंगे तो फिर फिरीज में रख देंगे तो रमजान में आपको आसानी रहेगी और ये हमारे आधे किलो आम में देर लीटर मेंगो फ्रूटी बनकर रड़ी हो गई है और माशालों से बहुत जार टेस्टी हुई है तो अगर हमारे तरीके से आप मेंगो फ्रूटी बनाएंगे तो बहुत जार अच्छी बनेगी और खराब भी नहीं होगी तो उम्मीद है आपको हमारी डिसिपी अच्छी लगी होगी अगर हमारी डिसिपी आपको पसंद आती है तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें थैंकि यू अलाहाफीज